नमस्कार दोस्तों, welcome to GovExamInfo। तो स्वागत है आप सभी का आज की वीडियो में। और देखिए, आज एक uksssc की तरफ से इंपॉर्टेंट अपडेट आई है। एक्चुअल में कल ही अपडेट आ गई थी। तो देखिए, जिसका इंतज़ार सभी कैंडिडेट कर रहे थे, पशुधन प्रसार अधिकारी वाले और सहायक कृषि अधिकारी वाले, और लगभग हर एक वीडियो में जो पशुधन प्रसार अधिकारी के कैंडिडेट है वो पूछते थे कि जो result है वो कब आएगा। फाइनली आपका result आ चुका है, आप लोगों ने देख भी लिया होगा I think. तो सबसे पहले उन लोगों को बधाई और जिनका सिलेक्शन इसमें हुआ है। अब जिनका नहीं हुआ है तो जाहिर सी बात है थोड़ा यहाँ पर आपके माइंड में नेगेटिविटी आएगी कि नहीं हो पाया हमारा। तो आपको पॉजिटिव रहना है यहाँ पर और सिर्फ आगे के जो प्रिपरेशन है उसको स्टार्ट कर देनी है। यानी कि ग्रुप सी के लिए अगर आपने आवेदन करा है तो उसके लिए प्रिपरेशन आप शुरू कर दीजिए। और आवेदन नहीं करा है मान लीजिए तो आने वाले महीनों में कुछ और फॉर्म आने वाले हैं, तो उसको माइंड में रख के प्रिपरेशन अभी से शुरू कर सकते हैं जो फॉर्म आने वाले हैं। तो जहाँ तक है अगले महीने कुछ और फॉर्म देखने को मिलेंगे। और जो पुलिस भर्ती है उसके लेकर लेकर भी कुछ बातें की जा रही हैं कि अपडेट आने वाली है। हालांकि मार्च में वो आना था, उम्मीद करते हैं मार्च लास्ट तक, वैसे I think आपका अप्रैल में आ जाना चाहिए। कुछ अपडेट्स आई हैं ऐसी, खैर उसकी बात हम बाद में करेंगे। फिलहाल जो आज हम बात करने वाले हैं वो है आपकी कट ऑफ की और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका कब होगा सेलेक्टेड कैंडिडेट्स का। तो इसमें देख लीजिए इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या क्या हैं। देखिए, जो मैंने आपको याद होगा कट ऑफ बताई थी एक वीडियो में, जिसमें मैंने आपको बताया था कट ऑफ। तो कट ऑफ जो मैंने बताया था उससे एक्चुअल में थोड़ा सा हाई गया है कट ऑफ जनरल कैटेगरी का। तो हालांकि उस वक्त कुछ कैंडिडेट कह रहे थे कि कट ऑफ इस बार कम जाएगी, पर हाई गया है। तो I think जो कैंडिडेट है कैटेगरी वाइज जनरल का थोड़ा हाई गया है इस बार। तो देखते हैं, वैसे जो मैंने बताया था और जो स्टूडेंट ने गैस करा था, अनुमान लगाया था, उसके अनुसार ये थोड़ा सा हाई गया है। तो हम देख लेते हैं इसको एक एक करके। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो आपका पशुधन प्रसार अधिकारी वाले हैं उनमें जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब है, इसको ध्यान से देख लीजिए। ये जो है मैं अभी आपको शेयर कर दूंगा Telegram पर, तो वहाँ से आप डायरेक्ट देख सकते हैं। मैं एक बार शॉर्ट में आपको बता दूं। पहला है आपका पशुधन प्रसार अधिकारी सीधी भर्ती जो 85% वाले हैं, 646 और four, three four three post code है जिनका। इसमें जनरल ओबीसी जनरल 1 से 57 तक का जो सीरियल नंबर है 27 मई को होगा। ओबीसी 1 से 3 नंबर तक का जो सीरियल है, सीरियल नंबर है वो आपका 27 मई को होगा। बाकी सभी का यहाँ से इतने जो कैंडिडेट हैं जो सीरियल नंबर के अकॉर्डिंग दिए गए हैं उनका 28 मई को होगा, जो सीधी भर्ती वाले हैं 85% पशुधन प्रसार अधिकारी पोस्ट के लिए। पोस्ट कोड यहाँ पर मैंने बता दिया 646 और 343। इसके बाद है आपका जो 10% विभागीय कार्मिक है, तो इनमें सिर्फ जनरल दो सीरियल नंबर दिए गए 1 से 2 तक, तो 28 मई को इनका भी होगा। इसके बाद अधिदर्शक प्रदर्शक रेशम है, तो इनका कब होगा, तो 658022 और 23 ये दिया गया है। तो इसमें बात करें तो ये होगा आपका जनरल एससी एसटी और ईडब्ल्यूएस का। ये जो सीरियल नंबर यहाँ पर दिखाया गया 1 से 17 जनरल, एससी का 1 से 3, एसटी का 1 और ईडब्ल्यूएस का 1 से 2, तो 3 जून 2021 को होगा।
और साथ ही साथ निरीक्षक रेशम, जिसमें तीन कैंडिडेट्स की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने, तो इसमें जनरल एक से दो सीरियल नंबर जिनका है उनका तीन जून को, एसटी का एक जून को। बाकी जो संवाद सेवेंटी नाइन में आपको फॉर्म भरना पड़ता है, आ, ये दिया गया है, तो इसको भी आपको फिलअप करना पड़ेगा। बाकी जो डॉक्यूमेंट वहाँ पर मांगे जाएंगे और जो आपने एप्लीकेशन करते वक्त बताया होगा, मेंशन किया होगा, आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो भी वहाँ पर आपको देना पड़ेगा। आपको कुछ चार फ़ोटोज़ ले जानी पड़ेगी पासपोर्ट साइज, और दो दो सेट्स ले जाने पड़ेंगे फ़ोटो कॉपी के। हर एक डॉक्यूमेंट के दो दो फ़ोटो कॉपीज़ आप करवा लीजिएगा। ये थी पहली चीज़। इसके बाद और टाइमिंग आपकी साढ़े नौ बजे है। हालांकि समय आपके पास काफ़ी है क्योंकि I think बीच में कुछ एग्ज़ाम वगैरह होने वाले हैं, I think L T वगैरह के एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो इस वजह से हो सकता है ये जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है उसको थोड़ा डिले किया गया है। इसके बाद बात कर लेते हैं हम कि जो कट ऑफ गई है वो कितनी गई है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आपका जो जनरल मेरिट लिस्ट गया है सीधी भर्ती वालों का, उसकी हम बात कर लेते हैं। तो देखिए मैक्सिमम जो नंबर आए हैं रैंक वन वो आए हैं आपके मनीषा जायदा के, और इनका रैंक वन है जनरल सीधी भर्ती के लिए, फीमेल जनरल 76 यानी कि 76.8 है, यानी कि 77 के आसपास इनका आया है। अब सीधे कट ऑफ पर देख लेते हैं कि आपका जो कट ऑफ है कितना गया है मिनिमम जो सामान्य सीधी भर्ती के लिए है। तो देखिए मैंने आपको जो कट ऑफ बताई थी वो मैंने बताई थी 55 से लेकर 58 के बीच रहेगा, लेकिन ये थोड़ा सा इससे ऊपर गया है। हालांकि उस वक्त काफ़ी सारे कैंडिडेट कह रहे थे कि ये 55 50 से कम कम जाएगी, 48, 49 या 52 तक जा सकती है, लेकिन मैंने आपसे कहा था कि इस बार थोड़ा ज़्यादा जाने के चांसेस हैं और एक्चुअल में ये थोड़ा ज़्यादा गया है जनरल वालों के लिए। तो जनरल वालों की बात करें तो मेल जनरल की बात कर लेते हैं। मेल जनरल की बात करें तो जो सामान्य है, यानी कि ना तो क्षैतिज आरक्षण में आते हैं ना किसी और कैटेगरी में, सिर्फ मेल जनरल कैटेगरी में आते हैं। तो देखिए 62.69 ये गया है आपका इस बार। तो कह सकते हैं थोड़ा सौ में से अगर बासठ तिरसठ नंबर लाने, थोड़ा ऊपर गया है, थोड़ा हाई गया है। वैसे जनरली इतना जाता है ग्रुप सी एग्जाम में भी सौ में से, तो खैर ये चीज़ है इसमें। इसके बाद है ओबीसी की मेरिट लिस्ट की बात कर लेते हैं। ओबीसी की मेरिट लिस्ट की बात करें तो आपका मेल ओबीसी बिना किसी क्षैतिज आरक्षण वाले की बात करें तो यहाँ पर गया है आपका 61, जो कि इससे काफ़ी कम गया है। हालांकि मैंने इसके लिए बताया था कि ये आपका 55 से कम जाएगा, तो देखिए काफ़ी कम डिफरेंस है जनरल और ओबीसी में, तो कह सकते हैं लगभग बराबर है। 61.75 यहाँ पर आपका गया है, ये देख सकते हैं आप। इसके बाद है आपका, अच्छा एक चीज़ और, ये एक्चुअल में ओबीसी का नीचे भी है तो इसको देख लीजिए, थोड़ा कम गया है, 58 गया है, यानी कि कह सकते हैं ज़्यादा ही गया है, बहुत कम भी नहीं गया है जितना अनुमान लगाया जा रहा था उसके अनुसार। तो ये 61 नहीं है, 58.69 है, ठीक है। एससी की बात कर लेते हैं, ये सामान्य भर्ती सीधी भर्ती की बात कर रहा हूँ 85% वालों की। एससी की मेरिट लिस्ट की बात करें तो एससी वालों का जो गया है वो 51 गया है और हालांकि इसके लिए उम्मीद की जा रही थी कि एससी कैटेगरी के जो मेल कैंडिडेट हैं उनका थोड़ा यहाँ पर कम जाएगा, तो लेकिन और फीमेल की बात करें तो यहाँ पर 50 के आसपास गया है। तो लगभग ज़्यादा डिफरेंस नहीं है मेल और फीमेल कैंडिडेट में, एक आध नंबर का डिफरेंस है। हालांकि ओबीसी की बात करें तो ओबीसी में तो 58 पॉइंट पॉइंट में डिफरेंस आ रहा है मेल और Uttarakhand फीमेल के लिए। इसके बाद एसटी की मेरिट लिस्ट की बात करें तो 49 गया है आपका एसटी का, जनरल सीधी भर्ती वालों का। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो देखिए ईडब्ल्यूएस का जो मेल कैंडिडेट है उनका लगभग आपका ओबीसी के आसपास गया है, ओबीसी से थोड़ा सा कम गया है। तो कह सकते हैं ईडब्ल्यूएस वालों को थोड़ा सा यहाँ पर बेनिफिट मिला है अगर उनके पास सर्टिफिकेट था तो। इसके बाद फिजिकली हैंडीकैप्ड वालों के लिए देखिए लास्ट टाइम जो आपका एग्ज़ाम हुआ था उसमें काफ़ी कम गया था, उसकी जो कट ऑफ आई थी, क्योंकि उस वक्त जो सिचुएशन थे वो अलग थे, जो माध्यम था वो अलग था, पैटर्न थोड़ा बहुत अलग था। इस बार थोड़ा ज़्यादा गया क्योंकि आवेदन भी थोड़ी ज़्यादा संख्या में हुए, इस वजह से ये थोड़ा आपका हाई गया है कट ऑफ। तो फिजिकली हैंडीकैप्ड वालों की बात करें तो यहाँ पर 46 गया है, 46.35 गया है मेल कैंडिडेट का। फीमेल का भी थोड़ा ऊपर गया है, 49 के आसपास यहाँ पर गया है। इसके बाद बात करते हैं अधिदर्शक प्रदर्शक रेशम। तो इसकी बात करें तो मेल कैंडिडेट 68 पॉइंट काफ़ी हाई गया है इनके लिए, 68.35 के आसपास ये गया है जनरल मेरिट लिस्ट अधिदर्शक प्रदर्शक रेशम की बात कर रहे हैं यहाँ पर। इसके बाद है एससी का यहाँ पर 57 गया है मेल कैंडिडेट्स का। एसटी का सिर्फ एक सेलेक्टेड हुए हैं अधिदर्शक प्रदर्शक रेशम के लिए, और इनका नंबर है 54.80384, रैंक है इनकी 201। इसके बाद ईडब्ल्यूएस मेरिट लिस्ट की बात करें तो ईडब्ल्यूएस का यहाँ पर 62 गया है, ये आपका अधिदर्शक प्रदर्शक रेशम है, ठीक है। पोस्ट कोड यहाँ पर 658 वाले जो थे इनको मालूम होगा, तो ये है आपका। इसके बाद जो आपका, ठीक है, तो ये एक और कुछ है, निरीक्षक रेशम वालों की बात कर लेते हैं। तो काफ़ी कम सेलेक्टेड हुए हैं इस पोस्ट के लिए। जैसे कि पहला जिनका रैंक वन था वो उनको ये तीनों प्रेफरेंस मिल जाएंगी, यानी कि मनीषा जायद को जो भी वो पोस्ट लेना चाहें, क्योंकि इनका सेलेक्ट नाम जो आप देख पा रहे होंगे वो लगभग तीनों में ही आ गया है नाम इनका, क्योंकि इनके मार्क्स काफ़ी अच्छे हैं। और अनिल नौटियाल का भी आया होगा ऊपर, देख लेते हैं एक बार, ठीक है, यहाँ पर ये नाम आया है इनका, इसमें भी आया है, और मनीषा जायद का भी आया है। तो जिनके हाई मार्क्स हैं उनको काफ़ी अच्छी प्रेफरेंस मिल जाएगी, उनके जो ग्रेड पे लेवल है या फिर पोस्ट जो भी उसमें चूज़ करना चाहते हैं वो, और जिनके कम हैं उनको थोड़ा कम चांसेस मिलेंगे। खैर ये तो हर बार होता ही है।
तो इसमें 75 गया है निरीक्षक रेशम। अगर ये जाना चाहें तो ये दो कैंडिडेट इसके लिए चूज़ कर सकते हैं। अगर ये इसको रहने देते हैं तो इसमें किसी और को मौका मिल जाएगा। और मान लीजिए वो पशुधन प्रसार अधिकारी में जाना चाहते हैं तो उनमें वो चूज़ कर सकते हैं अपना पोस्ट प्रेफरेंस में। एसटी की बात करें तो इसमें एक व्यक्ति का सिलेक्शन हुआ है और ये 54.80 तो कुल मिला के यहाँ पर 55 से 60 के बीच, बासठ के बीच कट ऑफ गई है लगभग सभी की। और इसको छोड़ दें, अगर एसटी वालों को छोड़ दें तो एसटी की थोड़ी सी कम गई है, ठीक है। तो कह सकते हैं पचपन, साठ, बासठ, चौंसठ इसी के आसपास गया और जनरल का बासठ प्लस ही गया है लगभग मेल कैंडिडेट का। तो देखिए जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं बचता है, क्योंकि आपको प्रिपरेशन करनी है, मेहनत तो करनी पड़ेगी। तो आने वाले जो एग्ज़ाम है उसके लिए आप प्रिपेयर कीजिए। और जिनको भी आज सिलेक्शन हो गया है इसमें, वो अपना जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है उसको तैयार कर लीजिए अच्छे से। और एग्ज़ाम जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जब होगा तो उसके लिए जो जो चीज़ें मांगी गई है उसको आप ध्यान में रखिएगा। तो बस आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद। अच्छा, जो सहायक कृषि अधिकारी वाले हैं उनका जो पीडीएफ है मैं शेयर कर दूंगा, तो अभी मैं इसको मेंशन नहीं कर रहा हूँ उसकी कट ऑफ, तो वो आप देख सकते हैं खुद से, वो मैं आपको Telegram पर दे दूंगा। तो तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।